आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
What forms the basis of segregation and independent assortment? तो यहाँ पे दो टर्म्स हैं, एक है segregation, दूसरा है इंडिपेंडेंट एजॉर्टमेंट। पहले इन्हीं को समझ लेते हैं कि ये क्या है। सबसे पहले समझेंगे segregation को। तो segregation का मतलब क्या होता है? इसका मतलब है moving apart from each other, यानी कि एक दूसरे से दूर जाना। तो ये चीज़ हमें सेल डिवीजन में देखने को मिलती है। कहाँ पे देखने को मिलती है? अगर हम बात करें मेटाफेज की, तो ये एक ऐसा फेज है जब सारे जो क्रोमोसोम्स हैं वो एक लाइन पे आ जाते हैं और उस लाइन को हम कहते हैं मेटाफेज प्लेट, और यहाँ से ये इस तरह से कनेक्टेड होते हैं। तो ये कौन सा फेज है? मेटाफेज। इसके बाद जो फेज आता है उसमें ये क्रोमोसोम एक दूसरे से दूर चले जाते हैं। कैसे जाते हैं? यहाँ पे ये जो कॉन्स्ट्रिक्शन है ये स्प्लिट हो जाती है और दोनों क्रोमेटिड्स अपोजिट डायरेक्शन में मूव करेंगे, कुछ इस तरह से। और इस फेज को हम नाम देते हैं एनाफेज। तो ये कौन सा फेज है? एनाफेज। तो यहाँ पे यही बात हुई है, segregation का मतलब है एक दूसरे से दूर जाना, यानी कि यहाँ पे क्रोमेटिड्स एक दूसरे से दूर जा रहे हैं। इसके अलावा एक और टर्म की यहाँ पे बात की हुई है, वो है इंडिपेंडेंट एजॉर्टमेंट की। इंडिपेंडेंट एजॉर्टमेंट में क्या होता है कि जो कॉम्बिनेशंस हैं पेरेंट के, वो इंडिपेंडेंटली मूव करते हैं गैमीट्स के अंदर। अगर हम बात करें आफ्टर एस फेज, तो सेल डिवीजन में एक फेज है सिंथेटिक फेज, जिसको हम कहते हैं एस फेज। तो उसमें क्या है, ये होता है ओरिजिनली एक क्रोमेटिड, ये डबल हो जाता है, यानी कि जो जेनेटिक कंटेंट है वो डबल हो जाएगा। और यहाँ पे एक फेज होता है जाइगोटीन, जिसमें ये दोनों एक दूसरे के साथ पेयर्ड अप हो जाएंगे और इनकी पेयरिंग को हम कहते हैं साइनैप्स या साइनेप्सिस। यहाँ पे हमें एक कॉन्स्ट्रिक्शन भी देखने को मिलती है, इस कॉन्स्ट्रिक्शन को हम कहते हैं सेंट्रोमेयर। तो यहाँ पे सीधी सी बात है कि जो segregation है उसका मतलब है एक दूसरे से दूर जाना, और इंडिपेंडेंट एजॉर्टमेंट का क्या मतलब है कि पेरेंट के जो कॉम्बिनेशंस है वो इंडिपेंडेंटली गैमीट्स में मूव करेंगे। तो यहाँ पे अगर हम अपने ऑप्शंस की बात करें तो होमोलोगस क्रोमोसोम जो एक दूसरे के साथ ज्वाइन है to pass into the same cell, तो क्या वो एक सेल में जा रहे हैं? नो, हमने देखा है वो क्या हो रहे हैं, सेग्रीगेट। सेग्रीगेट मतलब गेट सेपरेटेड टू। तो ये वाली जो स्टेटमेंट है वो बिल्कुल सही है। होमोलोगस क्रोमोसोम सीक्वेंशियली डीनेचर, तो क्रोमोसोम की डीनेचरिंग कहीं पर भी नहीं की गई, तो ये एक इनकरेक्ट ऑप्शन होगा और बी और सी भी यहाँ पे इनकरेक्ट हैं बिकॉज हमने सिर्फ बी को चुना है, सी को नहीं।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।